पित्र पक्ष की पौराणी कथा के अनुसार जोगे और भोगे दो भाई थे दोनों अलग अलग रहते थे जोगे धनी था और भोगे निर्धन दोनों में परस पर बड़ा प्रेम था जोगे की पत्नी को धन का अभिमान हो गया था किन्तु भोगे की पत्नी बहुत ही सरल हिर्दय थी पित्र पक्ष आने पर जोगे की पत्नी ने उससे पित्रों का श्राद करने के लिए कहा तो जोगे इसे व्यर्थ का कार्य समझ कर टालने की चेष्था करने लगा किन्तु उसकी पत्नी समझती थी कि यदी ऐसा नहीं करेंगे तो लोग बाते बनाएंगे फिर उससे अपने माय के वालों को दावत पर बुलाने और अपनी शान दिखाने का यह उचित अवसर लगा अतहवे बोली आप शायद मेरी परेशानी की वज़े से ऐसा कह रहे हैं किन्तु इसमें मुझे कोई परेशानी नहीं होगी मैं भोगे की पत्नी को बुला लूँगी दौनों मिलकर सारा काम कर लेंगी और फिर उसने जोगे को अपने पीहर नियोता देने के लिए भेज दिया दूसरे दिन उसके बुलाने पर भोगे की पत्नी सुभह सवेरे आकर काम में चुट गई उसने सारी रसोई तयार की अनेक पकवान बनाए आखिर उसे भी तो पित्रों का श्राद तरपन करना था तो वेह अपनी जेठानी से बोली अच्छा जी जी तुमें चलती हूँ सारा काम हो गया है इस अवसर पर ने जोगी की पत्नी ने उसे रोका और ने वे स्वैम ही रुकी परन्तु रास्ते में आते आते वेह सोच रही थी कि मेरी घर पर पित्रों के भोजन के लिए तो कोई सामान नहीं है मैं घर जाकर उनके लिए क्या पका पाऊंगी लेकिन ऐसा सोचते सोचते ही वो अपने घर पहुँच गई और उसने बहुत ही शधा भाव से अपने पित्रों के लिए अंग्यारी तयार की शीग्र ही दोपहर हो गई पित्र भूमी पर उत्रे जोगे और भोगे के पित्र पहले जोगे के यहां गए तो क्या देखते हैं कि उसके सुस्राल वाले वहां भोजन पर जुटे हैं निराश होकर वे भोगे के यहां चले गए वहाँ क्या था? मात्र पित्रों के नाम पर अंगियारी दे दी गई थी पित्रों ने उसकी राख चाटी और भूगे ही नदी के तट पर आ पहुँचे थोड़ी देर में सारे पित्र एकट्टे हो गए और अपने अपने यहां के शाधों की बढ़ाई करने लगे जोगे भूगे के पित्रों ने भी अपनी आपबीती सुनाई फिर वे सोचने लगे अगर भूगे समर्थ होता तो शायद उन्हें भूका न रहना पड़ता मगर भूगे के घर में तो दो वक्त की रोटी भी खाने को नहीं थी यही सब सोचकर उन्हें भूगे पर दया आ गई अचानक वे नाच नाच कर गाने लगे भूगे के घर धन हो जाए सांच होने को हुई भूगे के बच्चों को कुछ भी खाने को नहीं मिला था उन्होंने मा से कहा मा बहुत भूग लगी है तब उन्हें टालने की गरज से भूगे की बतनी ने कहा जाओ आंगन में होदी आउधी रखी है उसे जाकर खोल लो और जो कुछ मिले बाट कर खा लेना बच्चे वहाँ पहुँचे तो क्या देखते हैं की होदी मोहरों से भरी पड़ी है वे दोडे दोडे मा के पास पहुँचे और बोले मा यहाँ आओ देखो होंडी के नीचे चाहे आगन में आकर भूगे की पतनी ने यह सब कुछ देखा तो वे भी हैरान हो गई और वे सोचने लगी कि शायद आज पित्रों को उसकी हालत पर तरस आ गया है और उन्होंने कृपा करके उस पर यह उपकार किया है इस परकार भूगे भी धनी हो गया भोगे और उसकी पत्मी ने अपने पित्रों को मन ही मन साधर प्रणाम किया और उने कोटी कोटी धन्यवाद किया इतना धन पाकर भोगे और उसकी पत्मी को घमंड नहीं आया था दूसरे साल का पित्र पक्ष आया श्राद के दिन भोगे की पत्नी ने 56 प्रकार के व्यंजन बनाए ब्रामणों को बुला कर पूरी श्रधा भाव से श्राद किया भूजन कराया दक्षिनादी जेठ जिठानी को भी बुलाया और उन्हें सोने चांदी के बर्तनों में भूजन कराया उससे उनके पित्र बड़े प्रसन और त्रप्थ हुए और उन सभी को आशीष देते हुए अपने लोग को चली गए तो ऐसी है पित्र पक्ष में श्राद करने की महिमा श्राद पक्ष के दोरान हमारे पूर्वज पृत्वी पर सुक्ष्म रूप से आते हैं और उनके नाम से किये जाने वाले तरपन को विसहश स्वीकार करते हैं इससे पित्रों की आत्मा को शान्ती मिलती है और घर में सुक शान्ती बनी रहती है इसके अतिरेक्त पित्रपक्ष में पित्रों को तरपन देने और श्राद कर्म करने से उनको मुख्ष की भी प्राप्ती होती है इस दोरान नैकेवल उनकी मुक्ती के लिए श्राद किया जाता है बलकि उनके प्रेती अपना सम्मान प्रकट करने के लिए भी किया जाता है पित्र पक्ष में शदा पूर्वक अपने पूर्वजों को जल देने का विधान है श्राद कर्म के दोरान हमें लोहे के बर्तन में खाना पकाने से बचना चाहिए पित्र पक्ष में पीतल तांबा और अन्यधातु के वर्तनों का प्रियोग करना चाहिए इसके अलावा इस दोरान बाल और दाड़ी भी नहीं कटवाने चाहिए इससे धनकी हानी हुती है भक्तों को अपने हाथ में जल, कुशा, अक्षत, फूल और काले तिल लेने चाहिए और पित्रों का ध्यान करते हुए उनसे जल ग्रेंड करने का अनुरोध करें पित्रपक्ष में हम अन्यजल का भोग कववे के माध्यम से लगाते हैं कहा जाता है कि कववा यम का यानि यमराज का प्रतीक होता है कववे का भोजन कराना अपने पित्रों को भोजन पहुचाने के समान माना जाता है इसलिए पित्र पक्ष में कवों को निवाला देना बहुत शुब माना जाता है इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इने पहुँचा कर तर्म लाप राप्त कर सकें